हेलो फ्रेंट्स वेलकम टो माई चैनल नोवल एक्स्प्रेंट तो इस वडियो में मैं कॉंटिन्यूस लव मंग का नेक्स पार्ट एक्स्प्रेंट करूगी जैसा कि हमने लास्ट चेप्टर में देखाता है जो हमारी यंजी और चैंग जिन की स्टोरी चल रही होती है और वह देखते हैं यंजी चैंग जिन को देखके उसे अपनी और खिष्ट है और इसे किस करने लगता है तो चैंग जी तुम अभी भी यंग हो तो मैं तुमें अलाव करता हूँ यह सब एक्ट करने के लिए लेकिन अभी बहुत हो चुका तुमें अभी वेक अप होना चाहिए औ वापस से अपने घर जाना चाहिए और वहां से जाने लगता है तो यांजी बोलता है कि मैं आप पे कभी भी गेब अप नहीं करूंगा तब इसे जो मतलब चैंग जिन है ना उसने यांजी के वर्ड्स को सिरियल स्ली नहीं लिया था और वो हमेशा ही उसे अवाइड करता रह करते हैं और फिर हमें बताया है जो एक दिन जो छैंग ली है और लिए तो दोनों भी आपनी शादी के बात करें और जो फहां पर डून सेयूंकल पादर था जावाग। परसन के साथ हमेशा के लिए रहना जिसे तुम लाइक करते हो बहुत ज़रूरी है इसके इलावा नेक्स वीकेंड पर मैं तुमारे लिए एक बैंकुट अर्रेंज करूंगा और यहां पर यह सारी चीज़े सेटल हो जाते हैं और बैंकुट वाले दिन पर हम देखते हैं वहा पहले बच्चे की तरह ट्रीट नहीं कर सकता तो अभी हम देखते हैं जो यहां जी है वो फिर से उसे अप्रोच करने की कोशिश करता है और उन दोनों को कॉंग्राचुलेशन बोलता है उनकी इंगेजमेंट पर और उन्हें बोलता है कि जो मेरे फादर्स हैं वो किसी बात करता है कि ब्रदर आफ फाइनली वापस आगे तो फिर जो चैंग जीन है वो से बोलता है कि हां बहुत दिनों के बात मैं वापस आया हूं और तभी थोड़ी बात करते हैं और यहां जी पूछता है चैंग जीन से कि आप फिर से क्या वापस जाने वाले हैं तो चैंग यह वह काफी जदा बड़ा हो गया है और उसकी बाड़ी भी पहले से जदा ग्रोन अप हो गई है तब हम देखते हैं यां जी उसे कुछ ट्रिंक आफर करता है और वह ऐसे ले रहा होता है तब ही जो चैंग जिन है वह सोच आई यां जी को ऐसे देखते हैं कि यां जी काफी लग रहा है ऐसा लगता है जो भी पास्ट में हमारे बीच में होता है वह सिंपली भूल गया है और यह काफी अच्छी बात है तब ही हम देखते हैं जो चैंग जिन है वह बोलता है यां जी से कि मैं बहुत ही जल्दी में वापस आया हूं तो इसलिए मैं तुमारे ले कोई गिफ्ट नहीं लेकर आया हूं क्या कुछ ऐसा है जो तुम्हें चाहिए मैं तुम्हारे ले बाई कर दूँगा तो यां जी इसे बोलता है कि नहीं इसकी कोई ज़रत नहीं है मैं अपने लिए खुझ से अभी कोई भी जीस खरी सकता हूं तब है हम देखते हैं जो चैंग कर दूंझे का चैंग जानाइं यह उतिया हम चाप्टर यह चाहिए मैं जा कर दो कहक ही ज्यूंदें तूम्हें आज का आज के बादा उते बात आशके हैं हтесь भागने नहीं नहीं दूँगा और हम देखते हैं वो रूम में होता है और जो मतलब चैंग जीन होता है ना उसके जो कपड़े होता है वो इधर उधर होता है और ये देखके वो यांग जी को बोलता है कि यांग जी तुम क्या कर रहे हो तो इसे के साथ ये वाला चप्टर यहीं पर फिनिश हो जाता है तो नेक्ट चैप्टर की शुरुआत में हम देखते हैं जो चैंग जिन और यंजी दोनों ही अकिले होते है रोम में और जो चैंग जिन है वो बोलता है यंजी को कि तुम यह क्या कर रहे हो मुझे जाने दो और वो से पुश्ट करने की कोशिश करता है लकिन इसका कोई फाइदा नहीं होता क्योकि चैंग जिन और यंजी दोनों की स् depiction sampai काफिладधड़ अलगोती है और जो यंजी है वो बोलता है चैंग जिन से कि तुम इस टाइम पर मुझे से भाग नहीं सकते हो तो फिर यांजी उसे बोलता है कि तुम अखिर चाहते क्या हो क्या तुमने मुझे कुछ खिलाया है क्या तुमने मुझे किसी तरह की मैडिसन दी है तो यांजी उसे बोलता है कि हाँ ब्रदर मैंने ये सब इसलिए किया है तांकि तुम मेरे पास आ सको और तुम सिर्फ मेरे हो और तभी जो जैंग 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 पावरफुल हो तो मैं यहां बचा नहीं सकती है। किया तुम समझ रहे हैं, मैं क्या कह रहा हूं। तो फिर यान जी उसकी बाद सुनके उसे बोलता है क्या आपको लगता है कि मैं इन सबी बातों से डरूँगा। तो फिर चैंक जिन उसे बोलता है कि इसका कोई फर् explicitly परता है मुझे बस यहां से जाने दूँ तो एंड जी उसे बोलता है कि मैंया उप कितना जाना मिस्ट किया ब्रदर और फिर वो उसे बोलता है पता नहीं कितने टाइम बार मेरे दिमाग में ये कहाला है कि मैं आपको अपना बना लूँ मैं हमेशर जाता था कि तुम सिर्फ मेरे हो और मैं अभी बिल्कुल भी ये और ज़्यादा बरदाश्ट नहीं कर सकता कि आप मुझसे दूर जाओ तब ही चैंग जिन उसे किक करता है और वहां से जाने लगता है तो ये जी उसके पीछे आता है और उसे बोलता है कि प्लीज यहां से भागो मत और तुम मेरे हो और तुम मेरे फिर हो और वह उसे जादा चैस करने लगता है तब ही जो चैंग जिन है वह उसे मना करता है कि तुम मेरे सा जबर ज़सी नहीं कर सकते हो और वो उसे किस करने लगता है तो यंजी उसे बोलता है कि क्यों नहीं और फिर वो उसे बोलता है कि ब्रदर मैं आपको हमेशे से ही लाइक करता हूँ और मैं चाहता हूँ कि आप हमेशे के लिए मेरी हो जाओ तो जो चैंग जिन है वो से push नहीं कर पाता और तभी हम देखते हैं वहाँ पर उसका gate open होता है और वहाँ पर उसके फादर आ जाते हैं तभी जो change in है वो यांजी को push करता है तो जो और वो explain करने लगता है अपने फादरों को ये सारे situation तो उसका फादर उससे बोलता है कि जल्दी से dress up करो और बाहर आओ और वो वहाँ पर जो येंजी है उसे अच्छे से सोफे पर लटाता है और वहाँ पर उसे छोड़कर वहाँ से चला जाता है तभी हम उन दोने को गाड़ी में देखते हैं उसका फादर चैंग जिन को बोलता है कि तुमारे और येंजी के बीच में क्या हो रहा है अगर मैं वहाँ पर टाइम पर नहीं आता तो क्या तुम उसके साथ तो फिर चैंग जिन अपने फादर के सोरी बोलता है तब ही उसका फादर से बोलता है कि क्या उसने तुम्हें फोर्स किया अगर उसने ऐसा किया भी है तो फिर मैं तुम्हें बता दू तुम्हें उसके रिपॉर्ट करने की ज़ुरत है और उसे मैं खुद से देख लूँगा उसकी फैमिले भी उसे को इस बात के लिए punishment से नहीं बचा सकती, तो मैं पता है ना, तो फिर वो इतना seriously बोले होते हैं, तो चैंग जिन सोच ता है कि अगर फादर इस टाइम पे बहुत ही ज़दा angry है, अगर मैंने उन्हें सचाई बता दी कि यंजी मुझे पसंद करता है, तो वो यंजी को वहां से भ दो बोलता है कि नहीं उसने मुझे force नहीं किया, तो फिर उसका फादर उसे बोलता है, तो फिर क्या है, क्या तुम्हें उससे प्यार करते हो, ऐसा कैसे हो सकता है, तो मैं पता है ना, वो तुम्हारे brother की age का है, इसके लावा तुम दोनों की age difference पता है, तो फिर चैंग जिन तो मारे लिए मेरी जो जंता है वो थोड़ी शान्थ हो सके और में रेश्ट अशॉर्ड हो सकूँ तो फिर जो उसका फादर की बास उनके चैंग जिन को मानना पता है तो इसके साथ यह वाला चप्टर भी फिनिश हो जाता है तो नेक्स चैप्टर की शुरुआत में हम देखते हैं जो चैंग जिन है उसने अपने फादर के बात मान ली और वो तभी से ब्लाइंड इट पर जाने लगा और एक बार वो ब्लाइंड इट के साथ आया था अपने और उसकी ब्लाइंड इट उसे एक जो डेजर शॉप है व लाइंड है चैंग जी उसे बोलता है कि उसे उसे ब्लाइंड ना कर से इटिन हो केशा है तो फिर जो यान जी है वो से बोलता है कि ब्रदर क्या यह आपकी future marriage partner है और वो से दिखता है और smile करता है तो चैंक जिन सोच रहा है कि इस के eyes clearly smile नहीं कर रही है तब ही वो अपनी partner को बोलता है कि मुझे थोड़ी देर के लिए washroom जाना है तो आप अभी choose कर लो कि आपको क्या खाना है तो फिर वो वहां से washroom में चलता है और वो सोच रहा है कि clearly यान जी की आखों में मैंने देखा था उसने अभी तक मुझे गिव अप नहीं किया मुझे कुछ ना कुछ find करना होगा ताकि मैं उसे avoid कर सकूँ तब ही हम देखते हैं वहां पर जो यान जी है वो आ जाता है और वो washroom का gate है उसे बंद कर देता है तब ही जो उसका भाई होता है न मतलब चैंग जिन वो उसे बोलता है कि यान जी तुम क्या चाहते हो में इसे और जो यांजी है वो वहाँ पर जाता है और उसे किस करने लगता है तब ही जो चैंग जिन है वो उसे वहाँ से पुश करता है तो यांजी उसे बोलता है कि तुम्हें बिल्कुल भी अलाओ नहीं है मैरी करने के लिए तुम्हें बिल्कुल भी अलाऊने है किसी और से contact करने के लिए जब था कि मैं तुम पर give up नहीं कर सकता क्या तुम्हें पता है ना अगर तुमने इससे किया तो फिर मैं क्या कर सकता हूं तो फिर चंग जिन उसे बोलता है ठीक है फिर मैं तुम से promise करता हूं कै मैं अभी किसी और से नहीं मलूंगा लेकिन तुम्हें मुझे करो कि तुमाभी मुझे हरास नहीं करोगे ए अज़िक उसे बोलता है कि हाँ ठीक है तुब दोनों की में डील हो जाती है किए चैन जिन किसी और से नहीं मिलेगा marriage के लिए और जो यांजी है वो उसे हरास नहीं करेगा तबीसे जो यांजी है उसकी बाद सुनके चंग जिन ने अपने ब्लाइंडेट को रेचेक्ट कर दिया होता है बलकि उसे बहुत अच्छा सा गिफट भी प्रिपेर करके दिया होता है ताकि वो नाराज नहूं उसकी वज़े से जो उसकी फादर है उसके बहुत ज़दा डाट परती है लेकिन चंग जिन कुछ भी नहीं बोलता और वो असे ही कंटीनू करता नहीं किसे से मैरेज़ करता है और इसके लावा यांजी ने भी अपना प्रॉमिस ने वाया था नहीं वो मतलब प्राइविसी में उसके साथ कभी भी मिलता था बलकि बैंक्विट में ही वो कभी ना कभी मिलते थे अधरवाइस उन दोनकी वीच में कुछ भी नहीं होता था और ऐसे ही चलते चलते एक बार जब जो चैंग फैमिलिया वो बैंक्रेप्ट हो गई तब ही से जो चैंग चीन है उसकी आत्रक्टिव कॉंट्रेट बीज पाउता है और उसमें वह उसे अपने साथ काम करने के लिए बूर रहा होता है तो चैंग चिन सोचब खेमिलिया यह कोई ऐसे ही नहीं है फो जरूर मुझे चाहता है वह मुझे पता है और फिर वो उस मैनेजर को मना कर दिता है कि मैं अभी तक उस point पर नहीं पहुँचा जहां पर मुझे मेरी बाड़ी को sell करना पड़े तो फिर हम देखते हैं वहाँ पर जो चंगली है ना वो अपने फेवरिट जो जो जॉलरी पीस है वो अपने भाई को देते हैं कि भाई आप यह सब सेल कर सकते हैं हमारे फादर की सर्चुरी के लिए और चंग्चन सोच जा है कि मेरे एक गलत फैसले ने पूरा बिजनस बेंक्रेप्टी पर लेकर आ गया मैं और इसके इलावा जो चंगली है उसे काफे ज़दा अच्छे से मतलब जो एलरी पीश्टी बेजारा बहुत अच्छे लगते हैं अभी उसे यह सब गिव अप करना प अपनी होती है और उसे बोलता है कि अगर मैं कुछ भी अक्ट करने के लिए दा रहा हूं जब तक कि आप मुझे मेरी मनपसंद पेमेंट नहीं दे सकते हैं और उनके बीच में थोड़ी सी बार्गनिंग होती है और वो दुनों मान जाते हैं एक पॉइंट तक और इसके